दोस्तों, एक हज़ार रुपया चार्ज है अगर आप पेड ग्रुप के मेंबर बनते हैं यूट्यूब वीडियो के, जो कि आपको शाम को ही देखने को मिलता है। लेकिन उसके साथ इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, मेरे साथ जो दोस्त जुड़े हुए हैं वो कहीं ना कहीं सेटिस्फाई हैं। सेटिस्फाई क्यों हैं? ये मैं स्पेशली आपको दिखाने के लिए लाया हूँ। आप देखिए कि मेरे एक दोस्त हैं फैसल अहमद, उन्होंने पूछा कि सर मेरे पास कॉल है, मैं होल्ड करूं, नेक्स्ट वीक की है। मैंने कहा बिल्कुल नहीं। आ, मेरे दूसरे दोस्त हैं गोपाल कृष्ण, उन्होंने क्या बोला कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि सर आपकी your prediction on today's market is accurate and also today's data reading also perfect. As suggested by you, market fell and those who learn and follow you correctly will not incur loss. तो आगे शुभकामनाएं दी इन्होंने। लेकिन एक स्क्रीन पे ये भी देखिए, एक स्क्रीनशॉट, एक बज के सात मिनट पे मैंने लिखा कि फॉल एक्सपेक्टेड है ढाई बजे, ऐसा लग रहा है। तो मेरे एक दोस्त है अमल जाना, उन्होंने पूछा कि कैसे पॉसिबल है। तो मैंने कहा कि how possible when eighty K open interest in put side. मैंने कहा थर्टी फाइव थाउजेंड से नीचे नहीं जा सकती, लेकिन अगर स्पॉट गई तो वो बाउंस होनी चाहिए। आ, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि सारे का सारा डाटा जो है उसके बाद चेंज हो गया। फिर कॉल में ओपन इंटरेस्ट काफ़ी बढ़ गया, पुट में पूरी अनवाइंडिंग होती गई। पहले वहाँ पे स्ट्रगल हुई, उसके बाद मार्केट जो है नीचे के लेवल पे खिसक गई। तो फिर मैंने लिखा we have to respect yesterday position to which players make. तो इन सब चीज़ों के बीच में इन्होंने फिर अपना स्क्रीनशॉट शेयर किया जो इनको प्रॉफिट हुआ। तो लिखा कि तकरीबन छब्बीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट इन्होंने बताया। तो लिखा कि my today profit, you are king of Banknifty, thanks. तो दोस्तों अगर आप ट्रेडर हैं, मुझे नहीं पता कि आपका क्या पैरामीटर है, क्या एनालिसिस का सोर्स है, लेकिन सब कुछ डाटा में छुपा है। मेरे कई दोस्त कहते हैं कि डाटा काम नहीं करता, डाटा ही काम करता है और कुछ काम नहीं करता। प्लेयर्स ने दोनों तरफ से जो है आपको या तो प्रॉफिट कमाने का मौका देता है या स्टॉप लॉस हिट करवाने का मौका देता है। आप किस गाड़ी में सवार हो, इंपॉर्टेंट वो है। मेरे वह दोस्त जो कंटिन्यूस मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको समझ में आ रही है कि मैं कैसे कैसे बोलता हूं, क्या लिखता हूं, कुछ सोच के बोलता हूं, और उसके बाद जो है वो प्रॉफिट भी देखते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि मैं ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुका हूं कि फोर्टी रुपीज़ पर ट्रेड जो है डिस्काउंट ब्रोकरेज है, वो इतना ही शायद मेरा जो है एक दिन का चार्ज बनता होगा। लेकिन उसके बावजूद कई मेरे दोस्त हैं जिन्होंने विश्वास जाहिर किया और वही उसी विश्वास को बताने के लिए मैं आपके साथ ये जो है शेयर कर रहा हूँ वीडियो का ये वाला पोर्शन।
अब हम चलते हैं, देखते हैं कि मार्केट कैसे कल कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर, वीडियो खाली एजुकेशन लर्निंग पर्पस के लिए, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। तो कुछ भी खरीदने बेचने से पहले आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लेना चाहिए। क्यों पूछना चाहिए? क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है और ना ही मैं फाइनेंशियल एडवाइजर हूं, सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट भी नहीं हूं। तो जो मैंने मार्केट से सीखा है, जो समझा है, उसी के अनुभव के आधार, अपने अनुभव के आधार पे मैं आपके साथ वही पैरामीटर, वही चीज़ें जो है वो शेयर करता हूं। अब चलते हैं, देखते हैं कि आज डाटा कैसे बना और मार्केट की कल दिशा दशा क्या रहेगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि रिटेलर कल के लिए कहीं ना कहीं बुलिश, बुलिश टू मिक्स बोलेंगे, क्योंकि इसने इंडेक्स फ्यूचर बेचा है। और एफ आई आई ये भी कहीं ना कहीं इसको बुलिश पोजीशन, लेकिन डाटा में कोई बड़ा चेंज नहीं है। ऑप्शन चेन में देखेंगे कि कहाँ क्या हुआ है, बट डाटा में बड़ा चेंज नहीं है। आप देख सकते हो कि सिर्फ काल में कोई बड़ा लंबा चौड़ा खेल नहीं खेला एफ आई आई ने आज, और ना ही पुट में खेला है। और ये मार्केट खाली ऐसा लग रहा है डाटा को देख के कि वर्ल्ड मार्केट जो नीचे थी, जो यूरोपियन मार्केट एकदम डाउन हुई, जो वहाँ पे लगा कि जो नया स्ट्रेन आया है उसकी वजह से दिक्कतें बढ़ सकती हैं, जिसकी बदौलत यूरोपियन मार्केट नीचे थी और उसी की वजह से जो है हमारी मार्केट पे भी थोड़ा सा प्रेशर आया। और बाकी का प्रेशर क्या आया, वो पोजीशंस को लेके आया कि जो पोजीशंस थी, जैसे Banknifty 35,000 का लेवल टूटा तो वहाँ पे जो है प्रेशर आ गया, क्योंकि एक लाख सैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट थे पुट पे, और जब मार्केट उसके नीचे ट्रेड होना शुरू हुई तो अनवाइंडिंग हो गई। और ऐसा लग रहा है कि कल बड़ा खेल होना चाहिए, गैप अप भी अच्छा मिलना चाहिए एक बार के लिए, अगर आज यूएस मार्केट कोई बड़ा खेल नहीं खेलती तो। वैसे अभी पॉजिटिव कामकाज कर रही है, आगे हम देखेंगे भी जब एनालिसिस करेंगे। तो एफ आई आई कहीं ना कहीं बुलिश, स्लाइट बुलिश, या इसको भी हम मिक्स व्यू बोल सकते हैं। प्रॉस भी मिक्स व्यू लेके गए हैं, काल बेची है, पुट खरीदी है, और साथ में इंडेक्स फ्यूचर और स्टॉक फ्यूचर खरीदा है। तो राय सभी की बटी हुई है, यहाँ पे तेज़ी है, यहाँ पे मंदी है, और डी आई आई तो मंदी करके गए हैं। वही नेट डाटा बाईस हज़ार तीन सौ चौदह कंट्रैक्ट, यहाँ पे ये हल्के हल्के पॉजिटिव में आना शुरू हुए थे, बट आज फिर से इन्होंने माइनस कर दिया है और एफ आई आई ने यहाँ से फिर से माल खरीद लिया है। तो sixty thousand four fifty four contract F I I के पास हो गए। प्रॉस के पास भी सत्रह हज़ार पाँच सौ इक्यानवे, seventeen thousand five ninety one contract इसके पास हो गए हैं, और D I I fifty five thousand seven thirty one contract D I I बेच के गए हैं। वहीं काल में पंद्रह हज़ार एक सौ तैंतीस, fifteen thousand one thirty three contract retailer के पास हैं, डीआईआई के पास नो चेंज, एफआईआई एक लाख छः हज़ार छः सौ बयासी, one lakh six thousand six eighty two contract F I I के पास है और प्रास एक लाख बाईस हज़ार कंट्रैक्ट माइनस करके गया। आप यहाँ पे देखोगे इसने भी आज नंबर नहीं बढ़ाया, इसने भी हल्का सा नंबर ही किया, इसने भी कोई मेजर नंबर जो है बढ़ाने में अपनी रोल नहीं दिखाया। नहीं तो जिस हिसाब से आज इसके पास था, ऊपर से मार्केट नीचे आई, ये वहाँ पे दो लाख का फिगर पहुँचा सकता था, ताकि कल इसको पोजीशन बचा भी सकता था। बट इसका मतलब फैक्टर एक्सटर्नल थे और बाकी मार्केट को कुछ भी नहीं था। और वहीं put two lakh eighty four thousand five forty three, सिर्फ रिटेलर ही है जो पुट बेचता जा रहा है। दो लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ तरतालीस कंट्रैक्ट इसके पास हैं, डी आई आई इक्कीस हज़ार छः सौ चौरासी कंट्रैक्ट हैं, एफ आई आई एक लाख बहत्तर हज़ार एक सौ उनतीस कंट्रैक्ट हैं और प्रास नब्बे हज़ार सात सौ तीस कंट्रैक्ट हैं। लेकिन एक चीज़ है जो डाटा में थोड़ा सा कन्फ्यूजन मुझे समझ में आ रहा है कि पुट पे जो अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट था banknifty में कल के मुकाबले, वो किसने लिया, वो डाटा में क्यों नज़र नहीं आ रहा? ना ही वो यहाँ नज़र आ रहा है, ना ही वो यहाँ नज़र आ रहा है, ना ही वो यहाँ नज़र आ रहा है। तो वो इतनी पुट एक्यूमुलेट किसने की थी? और वहीं स्टॉक फ्यूचर नाइन लाख नाइन्टी एट, मैंने कल ही बोला था दस लाख तक आज पहुंचा देंगे, बट इन्होंने थोड़ी सी कसर छोड़ दी, लगता है कल ये पूरा कर लेंगे फिगर। और एफ आई आई बयालीस हज़ार छः सौ अठानवे कंट्रैक्ट हैं, प्रॉस एक लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ चौदह कंट्रैक्ट हैं और डी आई आई ग्यारह लाख इकतीस हज़ार सात सौ छत्तीस कंट्रैक्ट इन्होंने राइट किए हैं। और ये नंबर लगातार बढ़ाते जा रहे हैं, दस लाख से अब ये ग्यारह लाख पहुंच गए हैं। अब दोस्तों चलते हैं बाकी पैरामीटर्स के ऊपर और देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट की दिशा दशा क्या रह सकती है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि अभी तो यूएस मार्केट तो ऊपर है, नीचे से ऊपर ही कामकाज हो रहा है। आप लोग भी देख सकते हो, ये जब हमारी मार्केट थी तब था। और रसल टू थाउजेंड भी ऊपर है और यूरोपियन मार्केट भी नीचे से काफ़ी ऊपर कवर करती हुई नज़र आई है। और एस जी एस निफ्टी अभी ऑलमोस्ट फ्लैट ही है, क्योंकि पचास पे क्लोज हुई है तो इकसठ पे चल रही है तो फ्लैट है। अभी तो थोड़ी देर पहले ये नाइन्टी पे थी बट अभी फ्लैट हो गई है। लेकिन एफ आई आई ने आज कैश में अच्छी सेलिंग की है सोलह सौ छियालीस करोड़ की, और डी आई आई ने पंद्रह सौ बीस करोड़ की जो है बाइंग की है। बाइंग कैश में अच्छी थी, मार्केट नीचे आ गई। रीज़न क्या था वो डाटा में हमने देख लिया कि वर्ल्ड मार्केट रीज़न है। तो कल क्या हो सकता है, लेकिन ये कैश की सेलिंग कुछ कह रही है। एक्चुअली आज मंथ क्लोजिंग थी तो तीन दिन से आप देख रहे हो कि डी आई आई खरीद रहे हैं, तो क्या ये कल भी बायर होंगे अगर ये सेलर बनेंगे? ये भी हमें एक बार के लिए नज़र रखनी चाहिए। और अगर कल इन्होंने भी सेलिंग की तो इसका मतलब ऑल इज़ नॉट वेल.
अब चलते हैं निफ्टी फ्यूचर पे। क्लोजिंग तो 15,721 के लेवल पे हुई है, क्लोजिंग अच्छी नहीं है, तो मैं सीधा 15,700 पे चलता हूँ। आप यहाँ पे देखो पुट में अनवाइंडिंग हो गई है, तो यहाँ से तो कोई नहीं है, पंद्रह आठ सौ साढ़े सात सौ तक की पुट में, इवन यहाँ पे भी अनवाइंडिंग है। तो निफ्टी में कोई बड़ा खेल कल दिखे ऐसा नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि सिर्फ एक यही लेवल है जहाँ पे मुझे पुट एक्यूमुलेशन होती हुई नज़र आई है पंद्रह छः सौ पे। अब ये सात रुपये की पुट सेलिंग हुई है और ये चौदह रुपये में सेल हुई है और ये पुट उठाई गई है और साथ में पंद्रह सात सौ पे भी थोड़ा सा एडिशन है। अब यहाँ पे अड़तीस हज़ार हैं और यहाँ पे उनतीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं और पंद्रह छः सौ पे इकतालीस हज़ार हैं। तो ये तो क्लियर कट हो गया। अब हम करें पंद्रह सात सौ पे बाईस हज़ार कंट्रैक्ट और काल में पंद्रह आठ सौ पचास पे काल जुड़ी है, पंद्रह साढ़े सात सौ पे काल जुड़ी है। तो ये दो लेवल ही हैं, साढ़े आठ सौ पे भी कम ही है। तो क्लियर कट अगर 800 के ऊपर खुलती है और सस्टेन करती है तब जाके थोड़ा सा मार्केट में स्ट्रेंथ आएगी। वैसे भी ये काल कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं दे पाएगी। तो जो रेंज रह सकती है पहले हम वो डिस्कस करते हैं। पंद्रह छः सौ छः सौ पचास से आठ सौ पचास नौ सौ ये रेंज रह सकती है कल के लिए, क्योंकि यहाँ पे भी अगर आप देखोगे ओपन इंटरेस्ट अच्छा है हर लेवल पे और सबसे अच्छा है पंद्रह नौ सौ पे और पंद्रह आठ सौ। वैसे तो आठ सौ ही यहाँ पे रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है क्योंकि सेवेंटी फोर थाउजेंड कंट्रैक्ट है, यहाँ सत्ताईस हज़ार है और यहाँ पे अड़तीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं और यहाँ पे बाईस हज़ार कंट्रैक्ट हैं। तो क्या पंद्रह सात सौ सपोर्ट होल्ड करेगी एक बार के लिए दोस्तों? अगर पंद्रह सात सौ चालीस पचास पॉइंट का भी अगर गैप अप मिल जाता है सात सौ सत्तर सात सौ अस्सी के लगभग अगर ओपन होती है तो शायद एक बार के लिए ये वाला जो लेवल है ये सपोर्ट के तौर पे काम करे। रीज़न फिर यहाँ पे आपको जो है ओपन इंटरेस्ट डेवलप होता हुआ नज़र आएगा और यहाँ पे भी होगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि आजकल जो प्लेयर्स हैं वो दो इन द मनी में भी काम करना शुरू हो गए हैं। तो कल पंद्रह सात सौ की काल को हीरो शायद बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे भी जो मैंने एडवाइस दिया है कि गैप डाउन होता है तो हम बाय करके चलेंगे 650 के लेवल के आसपास, 650 680 के लेवल पे, और अगर गैप अप मिलता है 800 तो वहाँ पे एक बार वेट करेंगे, या तो 100 120 पॉइंट का गैप अप मिल जाए, कुछ कुछ सेक्टर के शेयर अच्छे खुल जाएं तो वहाँ पे एक गेम बन सकती है। और आप एक चीज़ देख रहे हो कि निफ्टी मात्र 25-26 पॉइंट नीचे बंद हुई है और कॉल्स की बुरी हालत हो गई है।
राइट। तो रेंज यही हम पकड़ के चलेंगे 600 से 850 900 की। फिर भी अगर मुझे कुछ नज़र आया तो मैं लाइव मार्केट में बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि यहाँ पे ना ही कॉल में इतनी अग्रेसिव राइटिंग देखने को मिली है, ना ही पुट में अग्रेसिव राइटिंग देखने को मिली है। तो मेरे लिए ये डाटा जो है अभी कल लाइव मार्केट में फॉर्म होगा एक्सपायरी पॉइंट ऑफ व्यू से। अब banknifty गेम शायद banknifty में बनेगी। थर्टी फोर सेवन सेवेंटी टू, चौंतीस आठ सौ के लेवल पे बंद हुई है, तो आठ सौ और दो सौ, हाँ चौंतीस नौ सौ के लेवल, नौ सौ पचास के लेवल के आसपास जो है वो banknifty फ्यूचर बंद हुआ होगा। तो चौंतीस पाँच सौ पे थर्टी नाइन थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं, पैंतीस हज़ार पे अठावन हज़ार कंट्रैक्ट हैं। ये एक स्ट्राइक थी जहां एक लाख सैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट थे। तो आप देखो कि ये एक लाख सैंतीस हज़ार से बाकी सारे कवर हो गए और यही प्रेशर जो आया इसी वजह से जो है banknifty ऊपर नहीं आ पाई, उभरने में कामयाब नहीं हुई। वहीं आप देखो जो अग्रेसिव राइटिंग है वो banknifty में आपको देखने को मिल रही है, चौंतीस पाँच सौ पे ये राइटिंग हुई है। तो अगर किसी कारणवश गैप अप मिल भी जाता है तो banknifty को फिर नीचे की तरफ धकेलने की जो है राइटर्स कोशिश करेंगे और पैंतीस हज़ार पे ही जो है वो रेजिस्टेंस है। और सपोर्ट कहाँ पे है आप यहाँ पे देख सकते हो नाइन्टी थ्री थाउजेंड कंट्रैक्ट है और थर्टी फोर फाइव हंड्रेड पे मात्र थर्टी नाइन, मात्र ट्वेंटी एट, मात्र ट्वेंटी सिक्स, लेकिन यहीं पे अट्ठावन हज़ार कंट्रैक्ट है। तो एक बार के लिए अगर ढाई सौ तीन सौ पॉइंट का गैप अप मिलता है, banknifty अगर पैंतीस हज़ार एक सौ के ऊपर निकलती है banknifty स्पॉट, तो फिर जाके आप देखोगे कि यहाँ पे फर्दर एडिशन स्टार्ट हो जाएगा और फिर जाके शायद कुछ गेम बने, कुछ खेल हो, क्योंकि ये जो कॉल राइट करके गए हैं फिर इनको थोड़ा सा ट्वेंटी टू थाउजेंड कंट्रैक्ट ये हैं, सत्रह ये हैं, सत्रह ये हैं, फिर ये थोड़ा सा कवरिंग के लिए आएंगे और banknifty को पैंतीस दो सौ तीन सौ कुछ इस लेवल तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो जो रेंज रह सकती है वो कल पैं चौंतीस पाँच सौ से लेके पैंतीस तीन सौ, पैंतीस चार सौ ये रेंज रह सकती है। तो मैं कल दोनों रेंज के लिए तैयार रहूँगा। अगर ये नीचे खुलती है तो ओवर सोल्ड लेवल के आसपास खुलेगी, तो ओवर सोल्ड से फिर जो इसमें शॉर्ट कवरिंग आएगी वो इसको ऊपर तक जो है पुश कर सकती है, पूरी ताकत रखती है। और हमने देखा है कि कई बार लाइव मार्केट में ये जितनी ये नंबर है, ये कल शायद अगर कवरिंग के लिए भागे तो ये मार्केट को banknifty की क्लोजिंग पैंतीस तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ इस लेवल के आसपास भी करवा सकते हैं। तो अगर ऊपर खुलती है दो सौ तीन सौ पॉइंट के गैप अप के गैप अप लेके, तो उस केस में आ, क्या हो सकता है? उस केस में मुझे लग रहा है कि एक बार के लिए पोजीशन मिल जाएगी सबको और जो प्लेयर्स हैं वो इसको नीचे की तरफ पुश करने की कोशिश करेंगे। तो Banknifty पे भी आपको जो है लाइव मार्केट पे नज़र रखनी चाहिए। यहाँ पे पुट साइड में कोई इतनी अग्रेसिव एडिशन नहीं है, जो हम पुट देख रहे हैं कि रिटेलर ने बड़ी पुट राइट की हुई है, यहाँ पे तो सारी अनवाइंडिंग हो गई है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो चार रुपये में फाइव सिक्स सेवन सिक्स, तो ये जो चार रुपये सात रुपये ये जो पुट है ये मुझे नहीं लग रहा कि कोई बड़ा कंफर्ट देगी। ये कोई हैजिंग कोई राइटिंग के हिसाब से जो है वो पोजीशंस ली होंगी प्लेयर्स ने। बाकी इनका अभी श्योरिटी नहीं है। जो लास्ट लेवल है मुझे नज़र में आ रहा चौंतीस पाँच सौ छः सौ पचास लग रहा है। अगर गैप डाउन होती है तो यहाँ से एक बार के लिए Banknifty ऊपर की तरफ आ सकती है। तो इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूँ। मेरे बाद दोस्त जो ANGEL BROKING फाइव PAISA UPSTOX और ऐसे ऑनलाइन में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो और ज़रूर एक बार मेरे साथ डिटेल भी शेयर कर लेना। वीडियो करता हूँ ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।